एक SME IPO कल 24 जुलाई को ओपन होने जा रहा है। ग्रे मार्केट प्रीमियम में काफी हाई जंप देखने को मिला है। स्टार्टिंग 3.5 रुपीज से हुई थी और बढ़ते बढ़ते अभी 9 रुपीज तक आ गए हैं। तो फिर पूरी जानकारी ले लेते हैं कंपनी के बिजनेस की, फाइनेंशियल की, IPO detail, time table and last में अप्लाई करना है या नहीं, everything in one video. Video को एंड तक कंप्लीट देखना सो that आपको हर एक बात क्लियर हो जाए। कंपनी का name yasons chemical care limited है। ओपन 2017 में हुई थी। इनका business dyes, pigment paste and FMCG products को मैन्युफैक्चर करने का है। यहाँ इन्होंने बताया है कि डाइज वाले सेगमेंट में काफी टाइप्स की डाई बनाते हैं एंड तीन टाइप में उनको क्लासीफाई किए गए हैं, नेचुरल डाइज, सिंथेटिक डाइज और synthetic organic dye. FMCG products में company hair oil, perfumes, soap, sanitizer जैसे काफी सारे प्रोडक्ट्स बनाते हैं। इनकी दो मैन्युफैक्चरिंग साइट्स है गुजरात के अंदर। और डिटेल में जाने का मतलब नहीं है, बिजनेस का ओवरव्यू मिल चुका है। बिजनेस कैसे चल रहा है उसके लिए फाइनेंशियल देखते हैं। रेवेन्यू की बात करें तो 2020 फाइनेंशियल ईयर में 19.61 करोड़ के थे। Then 2021 वाले ईयर में 18.04 करोड़ हो गए हैं। यहाँ रेवेन्यू में गिरावट हुई है, बट इस फेज की गिरावट को इग्नोर करना पड़ेगा क्योंकि इसका रीजन कोविड है। 2022 फाइनेंशियल ईयर के अंदर 26.17 करोड़ का रेवेन्यू बनाया है। सो अप्रोक्स हम कह सकते हैं कि 45% की ग्रोथ हुई है। एंड उसके बाद 2023 फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने 41 करोड़ का रेवेन्यू किया है। अगर यहाँ ग्रोथ देखें तो 55% की करीब निकल के आती है। रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ शो कर रही है कंपनी। अब प्रॉफिट का ट्रेंड देख लेते हैं। 2020 में प्रॉफिट 1.15 करोड़ का हुआ था। Then 2021 के अंदर 1.25 करोड़ हो गया। फिर उसके बाद 2022 के अंदर 1.95 करोड़ एंड अभी 2023 फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने 3.43 करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है। प्रॉफिट में भी ऑलमोस्ट सेम ट्रेंड देखने को मिल रहा है। कंपनी के पास सरप्लस 20 करोड़ के है और बोरोइंग्स 3 करोड़ की है। सो ओवरऑल फाइनेंशियल तो अच्छे लग रहे हैं कंपनी के, इसलिए डिमांड बढ़ रही है इस IPO की। IPO 24 जुलाई से 26 जुलाई तक ओपन रहेगा, मतलब मंडे को ओपन होगा और वेडनेसडे को क्लोज हो जाएगा। प्राइस बैंड पर शेयर का फोर्टी रुपीज फिक्स किया गया है। एक लोट में 3000 शेयर है। टोटल इशू का साइज 20.57 करोड़ का है और पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। ये भी पॉजिटिव रहता है कंपनी के ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से। रिजर्वेशन में 50% रिटेलर्स के लिए रिजर्व किया गया है। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप ये वीडियोस देख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप IPO में अप्लाई करते हैं या फिर इंटरेस्ट लेते हैं। एंड इस चैनल पे आपको सभी IPO and SME IPO के रिव्यू, उनमें क्या करना है, अप्लाई करना है या नहीं, टाइम से शेयर कर दिया जाता है। इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन में आपको टाइम से मिलती रहेगी। IPO का टाइम टेबल देख लेते हैं। ओपन 24 जुलाई यानी कल होगा और क्लोज 26 जुलाई को हो जाएगा। अलॉटमेंट डिसाइड 31 जुलाई को होगा। जिनको अलॉटमेंट नहीं मिला उनका फंड अनब्लॉक एक अगस्त को हो जाएगा और जिनको मिल गया उनके अकाउंट में शेयर दो अगस्त को आ जाएंगे और लिस्टिंग इसकी तीन अगस्त को हो जाएगी। लोट साइज की बात करें तो रिटेलर्स के लिए एक लोट में तीन हज़ार शेयर है एंड पर शेयर का प्राइस फोर्टी रुपीज़ का है, तो लोट की वाली बन गई एक लाख बीस हज़ार की। अब चलते हैं फाइनल सेगमेंट पे, प्रीमियम क्या चल रहा है और हमें क्या प्लानिंग फॉलो करनी है। एट प्रेजेंट में जब मैं वीडियो बना रहा हूं इसका प्रीमियम चल रहा है नाइन रुपीज़ का। सो हम कह सकते हैं कि सताईस हज़ार के करीब का प्रॉफिट दिख रहा है एक नोट के अंदर। बट जैसे इसके प्रीमियम तेजी से बढ़े हैं तो लग रहा है कि ये और ऊपर जाएंगे। अप्लाई करना है या नहीं वो डिपेंड एक ही बात पे करता है कि प्रीमियम ट्वेंटी परसेंट से ऊपर रहा तो अप्लाई करने का सोच सकते हैं, उससे कम होने में रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है। ये फिक्स तो नहीं है, पीछे कुछ IPO में fifty twenty fifteen twenty percent premium होने के बाद भी उनकी लिस्टिंग फ्लैट हो गई थी और कुछ एक SME IPO में प्रीमियम कुछ भी नहीं थे, इवन नेगेटिव साइड में थे, बट उनकी लिस्टिंग भी टेन परसेंट से फिफ्टीन परसेंट प्लस में हो गई थी। सो IPO मार्केट में फिक्स जैसा कुछ भी नहीं होता है, बस हम एक्सपेक्टेशन के बेस पे और बड़े प्लेयर्स के एक्शन के अकॉर्डिंग अपना प्लान बनाते हैं। सो बड़े प्लेयर के मूवमेंट पे नजर रखने के लिए एंड इसके प्रीमियम का कंटिन्यू अपडेट लेते रहने के लिए आप मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। वहां आपको सभी IPO एंड SME IPO के सब्सक्रिप्शन स्टेटस और GMP की डिटेल टाइम से शेयर कर दी जाती है। चलिए फिर फटाफट ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है। एंड IPO और SME IPO में अलॉटमेंट काफी टफ हो गया है क्योंकि जहां डिमांड ज्यादा होगी वहां सब्सक्रिप्शन अच्छा हो जाता है एंड अलॉटमेंट के चांस काफी कम हो जाते हैं। सो उसको इंक्रीज करने का एक ही ऑप्शन होता है, जितने उसके उतने अकाउंट से हमें अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि यहाँ गेम पूरा प्रोबेबिलिटी का है। जितनी ज़्यादा एप्लीकेशन लगेगी उतने चांसेस बढ़ जाएगा अलॉटमेंट मिलने का। फैमिली में सभी के नेम पे तो अकाउंट होना ही चाहिए। Demat account open link नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है, कोई दिक्कत आए तो कमेंट कर देना, मेरी टीम आपकी हेल्प कर देगी अकाउंट ओपन करवाने में। वीडियो को लाइक एंड सभी के शेयर करें। आई होप आपको इस IPO के रिगार्डिंग सब कुछ क्लियर हो गया होगा। कुछ पूछना हो या कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और स्टॉक मार्केट की इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much.